उस एंकाउंटर में हमारे तीन आफीसर दो आर्मी के पुलिस के और एक जवान शहीद हो गए मुझूदा हालात को मुझूदा सरकार कैसे देखती है इसी सपया Mr. Sard बातशीत करने के लिए मुझूदा आई जिए मुकश्मीर चीफÅंट्र रावनदर है ना जी सबसेह बहुत शुक्रायब सब्सक्राइब देने के लिए सर किुछ असे आहलात को कैसे देख से लेकि आ द्याशतगर्द दोने जो साजश की और उस एंकाउंटर में हमारे तीन आफीसर दो आर्मी के एक पुलीस के और एक जवान शहीद हो गए पुरा मुलक अपने शहीदों को अपने इन वीरों को सलूट करता है सलाम पेश करता है लगातार दुश्मन की तरफ से ये कोशिश हो रही है कि कश्मीर के हालात खराब किये जाए दुश्मन कौन है आज जब कश्मीर में अमन और आमान भाईचारा खुशाली यक्शती प्यार महबद से लोग जी रहे हैं इजद के साथ लोग अपनी जिंदगी घुजर बसर कर रहे हैं जो अमन के दुश्मन है वो कोन है जो इंसानियत के दुश्मन है बता ये कोन है जो कश्मीर के दुश्मन है वो कोन है उनको बड़ी तकलीफ होती है बता ये कोन वो आपको भी पता है है मैं बता है उताट वो आपको भी पता है wizard है को बंदू कहां से आती है है ये गोलीयाँ ये गरनेड कहां से आते हैं सब पता अब रोकते क्यों और लगातार को कि आधाल सु ओगा होई है आज वह दोर खटम हो गया जब अगष्टालों केलेंडर थे शर्याम मौत का खेल खुनी यहां खेला जाता था आज वो दोर खतम हुआ है आज कोई हड़तालों के कलेंडर नहीं आज स्कूल कॉलर्ज इनुविस्टीज कुले हैं बजार कुले हैं सडकों पर गाड़ियां चल रही हैं आज तरकी के नए रास्तों पर जमों क कश्मीर जा रहा है उस वकत इन अमन के दुश्मनों कश्मीर के दुश्मनों और इंसानियत के दुश्मनों को तकलीफ हो रही है और वो साजिश करके कोकर नाग जैसे हमले करके यहां खोन खराबा करते हैं और बेगुना लोगों की जान लेने की साजिश और कोशिश होते हैं बीजेपी सरकार कहते है कष्मीर में तरक्ख हो रही है लेगिन कश्मीर का नोजवां सढकू पर क्यों है देखें कश्मीर के अंदर जो तरक्ख अभी हुई है पिछले 70 साल नहीं होई Smart Cities देखो दल जल का किनारा देखो यहां River Bank के किनारे की रौनक देखो अवंतिपुरा का एम्स हॉस्पिटल, मेडिकल कॉलजी यहां के देखो, हाईवेज, टनल्स, रेलवेज देखो, डेवलोपमेंट हो रही है, लेकिन नव जवान सड़कें, गाउं गाउं में सड़कें, स्कूल, कॉलज, यूनिवस्टी जो बन रही है वो देखो, बिजली द पानी देखो, बहुत डेवलेमंट मोधी साहब ने की है, स्माट मीटर्स को लेकर लोग परिशान है, लगों की परशानी दूर करेंगे, और स्माट मीटर्स के अंदर अगर कोई खरावी होगी, उन तमाम जो लोगों को तश्वीश या लोगों को फिकर है, वो मसले दूर क आखरी सवाल रहेगा, आप से कश्मीर के नौजवान जो इस वक्त सड़कू पर है, परिशान है, उनके लिए आप क्या कहना चाहते हैं, हम को नौजवानों की फिकर है, हम सब का भला करना चाहते हैं, कब करेंगे, गरीब, जईफ, दर्दमंद, बेसहरा, हम सब के मददग रविंदर राना जी मेरे साथ आप देखते हैं, एक एटियान रूफ राजनायर के साथ